और चलिए आगे बरते हैं बड़ी खबर आपको देंगे नियूज 18 के महा मंच पर आज सियासत के दुरंदर जिटने जा रहे हैं प्रदेश के भविश्य के साथ ही सियासत पर दिगजों के साथ मन्थन आज होगा आज दो पहड तीन बज़े का समय रहेगा जहां से लगातार राइजिंग राजस्तान आपको देखने को मिलेगा राइजिंग राजस्तान की तैयारिया क्या है इसके लिए आपको सीधे हम जैपूर लिए चलते हैं जहां से हमारी सयोगी प्रियांका हमारे साथ लाइफ जुड रही है दरसल आपको बता दे कि राजस्तान के भविश्य पर दिगजों के साथ आज मन्तन रहने वाला है और नियूज रेटींग के महा मंच पर आज दिगज जुडने वाले हैं जहां पर राजस्तान के विकास को लेकर राजस्तान के रोड माप को लेकर वहां सिक्षा को लेकर इंट्रस्ट्रेक्चर को लेकर तमाम सवालों के जवाब आज राजस्तान के सियासी दिगज देने प्रियंका हमारी सयोगी वहाँ पर है सीधे जैपूर आपको लिए चलते हैं प्रियंका तस्वीरे भी दिखाईएगा और बताईएगा कि आज राइजिंग राजस्तान के मंच पर क्या तस्वीरे रहेंगी बिलकुल आज का दिन है बेहत खास क्योंकि आज सबसे बड़े मंच पर होगी दिखजों के साथ सबसे बड़ी चर्चा राजस्तान में अब तक क्या हुआ विकास के दावे कितने हकिकत में तबदील हो पाए मेरे ठीक पीछे ये मंच आप देख पा रही है मंच लगबख सचकर तयार है ये आम मंच नहीं ये खास मंच है जहां पर नसर्फ मुख्य मंतरी भजनलाल शर्मा डिप्टी सीम बलकि प्रदेश के तमाम मंतरी विधायक भी मौजूद रहने वाले हैं साथी साथ कई केंद्रे मंतरी भी आपर पहुचेंगे और होगा सीधा सवाल और जवाब की आखर अब तक जो दावे किये गए वो कितने हकीकत में तबदील हो पाए क्योंकि सरकार बने आठ महीने हो चुके हैं और ये दावा किया गया था भजनलाल शर्मा की ओर से डबल इंजन सरका के आने के बाद प्रदेश में विकास होगा तो विकास कितना हो पाया कितने वादे पूरे करपाई सरकार इन तमाम बातों को लेकर आज सवाल जवाब करेंगे समंच से तयारियां आपको दिखाएंगे कैमरा मैं से कहूंगी कि थोड़ा सा कैमरा टिल्ट करके इधर भी दि सबसे बड़े मंचिपर प्रदेश के विकास को लेकर होगी सबसे बड़ी चर्चा तमाम दिगजों के साथ तो बने रहे हमारे साथ और देखते रहे प्रदेश का नमबर वान न्यूज शैनल न्यूज एटीन राजस्थान ममता बिल्कुल प्रियंका साथ तोर पर आज कई केंद्रिय मंत्री यहाँ पर रहने वाले हैं विधायक और राजस्तान के विकास पर हम बात करेंगे वहां के रोट बैप को लेकर चर्चा की जाएगी कितना विकास अभी तक हुआ है सरकार का आगी का विजन क्या है वो महत पू करनाओं में बंपर वोट भी पड़े बीजेपी को और ऐसे में दाइट वो बनता है सरकार का कि जो लोगों की उमीदें हैं उन पर सरकार खरा उतर पाए और उमीदों पर सरकार खरा उतर पाई है या नहीं इसका सवाल ना सिर्फ नियूज एटीन पूछेगा बलके हमारे स प्रियांका साफतोर पर आज बड़ा मंच तयार है जो आपर बड़े